Hi my beautiful people, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी लोगों का बहुत सारा welcome है guys triple one tarot channel के ऊपर। मेरे प्यारे खूबसूरत चांद के टुकड़ों, आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही स्पेशल सी रीडिंग है आज की। तो आज हम जानेंगे full moon के बारे में। आप सभी लोगों को पता है कि इस eleventh August को full moon है, जो कि है स्टर्जेरियन सुपर मून, ठीक है। अब देखिए, एक full moon नॉर्मल होता है, बट एक सुपर full moon जो होता है वो किस तरीके का होता है? वो बहुत ज़्यादा ब्राइट होता है, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है, राइट। और जितने भी मून्स होते हैं ना, वो हमारी लाइफ के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। I must say, जितने भी फुल मून्स होते हैं, जितने भी आप लिखवा लीजिए, चाहे full moon हो चाहे वो न्यू मून्स हो, ठीक है, अब वो हमेशा एक बहुत ही गहरा हमारी लाइफ के अंदर क्या छोड़ते हैं, छाप छोड़ते हैं, ठीक है। तो आज की जो रीडिंग है, आज की रीडिंग का टॉपिक ही यही है कि ये जो स्टर्जेरियन सुपर मून है, ये जो स्टर्जे स्टर्जेरियन, इसका नाम कितना टफ सा लग रहा है मुझे प्रोनाउंस करने में, स्टर्जेरियन, स्टर्जे स्टर हाँ छड्डो परे, full moon है। <laughs> इसकी एनर्जीज आप लोगों के लिए कैसे रहने वाली हैं। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं रीडिंग। ये रीडिंग आप full moon से एक दिन पहले देखेंगे, because मैं मैंने आपसे ये सोचा किसी भी इवेंट से एक दिन पहले आप लोगों को रीडिंग मिले, ताकि आप उसके रिचुअल्स को भी फॉलो कर सकें, ठीक है। एंड जितने भी रिचुअल्स हैं, जितनी भी रेमेडीज़ हैं, जितना भी सब कुछ है वो मैं शेयर करती हूँ ऑन इंस्टाग्राम, तो आप लोग मुझे वहाँ पे जाके ज़रूर फॉलो कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पे क्या होता है ना कि मैं आपको बताऊँ, जो जैसे हम छोटे वीडियोस बनाते हैं तो उसके अंदर क्या होता है कि जितने भी जो scammers हैं ना, इन्होंने बहुत ज़्यादा नाटक मचाया हुआ है। ये बार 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 टैप करते हैं वीडियो के अंदर, ताकि ये कुछ ना कुछ वहाँ पे कमेंट लिख सकें, हेल्पलाइन फलाना ढिमकाना, अपने स्वार्थ के लिए नेगेटिव चीज़ें और ख़राब चीज़ें लोगों को नेगेटिवली इन्फ्लुएंस करने के लिए बहुत कुछ डालते हैं वो लोग, है ना। तो क्या होता है कि जब वो बार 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 टैप इन करते हैं तो जो है यूट्यूब क्या करता है, वाई टी क्या करता है, आपके वीडियो की जो रीच है उसको कम कर देता है, ठीक है। तो इसलिए फिर ना बहुत सारे लोगों तक वो वीडियो पहुंचना कम हो जाती है। अब जैसे अगर बड़ा वीडियो है तो उसके अंदर ऐड आता है तो खुलने में थोड़ा टाइम लगता है, है ना। तो कई बारी करते हैं scammers, कई बारी नहीं करते, लेकिन छोटे वीडियो की रीच जो है वो टोटली गिरा देते हैं, तो वो बहुत सारे लोगों तक नहीं पहुंच पाता है। This is the main concern, ठीक है। अब जब वो बहुत लोगों तक नहीं पहुंच पाता है, कई बारी ना यूट्यूब नोटिफिकेशंस तक हटा देता है अगर वो बहुत ज़्यादा बारी खुल रहा हो और पूरा कोई देख नहीं रहा हो तो। तो इसलिए मैंने सोचा है कि आपसे जितने भी रिचुअल्स के वीडियोस होंगे या छोटे छोटे क्लिप्स होंगे वो मैं ज़्यादातर आप लोगों के इंस्टाग्राम पे डालूंगी ताकि वो सब लोगों तक पहुंच सके। एटलीस्ट मुझे तो पता लगे ना कि मैं इतना इम्पॉर्टेंटली आप लोगों को कुछ ना कुछ गाइड कर रही हूँ और वो चीज़ आप तक पहुंच ही नहीं रही है तो कैसे चलेगा ना। तो इसलिए मैंने ऐसा करने का सोचा है। तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे जो है आप लोग जान सकते हैं फॉर सो मेनी रिचुअल्स, ठीक है। तो ये मेरा कंसर्न था। एक चीज़ और, आप लोगों को जब भी कोई स्कैमर दिखे ना तो प्लीज़ उसे आप ब्लॉक करें या report कर दिया करें। ये ना मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है। मैं कभी भी अपना नंबर comment section में नहीं देती हूँ, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। कई इतने इतना फ्रॉडलेंस है मैं क्या बताऊँ। मैं जब भी डिस्प्ले प्रोफाइल भी चेंज करती हूँ तो वो वही का वही चुरा करके लगा लेते हैं अपनी आईडी पे एंड वहाँ पे मेरा नाम लिख देते हैं, अपने चैनल का नाम लिख देते हैं और पता नहीं क्या क्या, मैम से बात करें, ये करें वो करें। No, this is not me, ठीक है। तो इस चीज़ का प्लीज़ आप ध्यान रखिएगा। आपको जब भी किसी तरीके का ऐसा कमेंट आए तो आप उसको कर दीजिएगा report, ठीक है। बस इतना सा ज़रूर कीजिएगा। एनीवेज, तो बढ़ते हैं। तो full moon है भाई ग्यारह तारीख को और ये वीडियो आप लोगों को दस के आसपास मिल जानी चाहिए फॉर श्योर। दस तारीख है आज, बाकी ये अपलोड होगी उसके ऊपर भी निर्भर करता है। तो यहाँ पे मैंने दो कार्ड्स रखे हुए हैं एंड यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए दो पाइल्स का भी अरेंजमेंट किया हुआ है। आप लोगों को दिख रही होंगी अच्छे से। सो बेसिकली यहाँ पे आपके कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं और दो कार्ड हैं। पाइल नंबर वन में है हमारे पास ब्रह्म, ठीक है, और पाइल नंबर टू में है हमारे पास माँ सीता। अब पाइल नंबर वन के अंदर हमारे पास जो नंबर्स हैं वो है five six seven eight thirteen fourteen fifteen sixteen twenty one twenty two twenty three twenty four twenty eight thirty thirty one, ठीक है। एंड पाइल नंबर टू में है हमारे पास one two three four twelve eleven ten nine seventeen eighteen nineteen twenty twenty five twenty seven twenty six twenty nine, ठीक है। तो ये जो है आ, ये आपकी बर्थडे डेट्स हो सकती हैं या फिर आपके लकी नंबर भी हो सकते हैं। मैं आपको बोलूँगी कि मैंने पाइल का सिलेक्शन बर्थडे डेट्स के हिसाब से किया है, तो आप अपने बर्थडे डेट के हिसाब से ले सकते हैं। लेकिन अगर आपसे आपको ऐसा लगता है कि आप ऐसे पिक नहीं करना चाहते हैं, आप ऐसे पिक करना चाहते हैं, तो आप ऐसे भी पिक कर सकते हैं कि आपने पाइल नंबर वन ब्रह्म को पिक करना है या पाइल नंबर टू सीता माँ को पिक करना है, ठीक है। I think this is a very easy way to pick cards. Cards भी हैं, आपके नंबर्स भी, आपकी बर्थडे डेट्स भी हैं, आपको बस पिक करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं क्या होगा, कैसे होगा, आपका full moon किस तरीके का जाने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
Hi my beautiful pile number one people. तो अगर आप लोगों ने ब्रह्म का कार्ड पिक किया है या फिर आपकी जो बर्थडे डेट्स हैं वो है पाँच छः सात आठ तेरह चौदह पंद्रह सोलह चौबीस तेईस इकतीस बाईस तीस इक्कीस अट्ठाईस। So this is all about today's reading guys. ये आपकी रीडिंग है, इसको मैं यहाँ रख देती हूँ इस कार्ड को, और इस कार्ड को मैंने इसको ऐसे रख देती हूँ यहाँ पे, ठीक है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं, देखने की कोशिश करते हैं एंड uh, समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Your full moon, please divine angels, the angels who is always there with me. मैं इस कार्ड को नहीं ले रही हूँ, ठीक है। पाइल नंबर वन के लिए बताइए। High priestess, justice, major arcanas हैं दोनों के दोनों, और वो भी कितने strong. Like I mean just look at the cards. आप लोग फील किया कीजिए जब भी रीडिंग देखें, किसी की भी देखें चाहे, महसूस ज़रूर करें। मून, full moon खुद ही आ गया, and nine of pentacles, bottom of the deck five of swords, ठीक है। मैं आज सारे कार्ड्स अच्छे से निकालूंगी, उसके बाद ही आप लोगों को बताऊंगी, ठीक है। So if you guys are comfortable with the shuffling and all तो आप लोग देख सकते हैं, नहीं तो फिर मैं बोलूँगी थोड़ा सा इधर से ना टैप टैप कर लीजिएगा, ठीक है। पता नहीं क्यों ना मुझे ऐसा सुनाई दे रहा है जैसे करो करो करो, क्या करो, देखते हैं देखते हैं। I am like अंदर से आ रहा है कुछ। रूट्स ऑफ अबंडेंस, कार्ड्स बड़े मस्त मस्त निकल रहे हैं पाइल नंबर वन पीपल। आप लोगों के लिए गाइडेंस भी भरपूर आई है। I will tell you each and every guidance. Time machine, पक्का पक्का पक्का, अब थोड़ा थोड़ा समझ आने लगा है मुझे क्या सीन चल रहा है ये। Higher view, one more card, deep breathing, bottom of the deck awakening genius. कमाल है भाई, कमाल है। Okay okay, Sun, आ आ Temperance, एक कार्ड और, हैंग्ड मैन, ठीक है जी। Bottom of the deck again high priestess, और यहाँ पे भी हाई प्रिस्टेस था, you know that. Advices हम थोड़ी देर बाद चेक करेंगे, ठीक है। एंड रोमांस एंजल से भी हम थोड़ी देर बाद चेक करेंगे कुछ एडवाइजेस आपकी रोमांटिक लाइफ के लिए, because यहाँ पे बहुत सारे पत्ते खुल गए हैं, मैं सच्ची बता रही हूँ। क्योंकि चलो क्योंकि को छोड़ते हैं, चलते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं बता दूं, ज़ोडिएक्स मैं नहीं बता रही हूँ आज, because आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा ना कन्फ्यूजन रहता है कि मेरा क्या ज़ोडिएक है, मेरा क्या ज़ोडिएक है। तो मैं मैंने कई बारी बता दिया है कि ज़ोडिएक्स जो होते हैं आपके, वो टोटली आपके पास आपके बारह की बारह राशियाँ होती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। किसी का एलिमेंट कई बारी वो हो जाता है, अपने बिहेवियर के हिसाब से चेंजेस आते हैं, ठीक है। So don't take it like that way कि मेरा इसके अंदर नहीं है ज़ोडिएक, तो मेरी रीडिंग नहीं है, ऐसा नहीं है। जो चीज़ आपको अंदर से कनेक्ट फील करवा रही है वो चीज़ होती है। बात ऐसी है कि आप ना बहुत ज़्यादा न्याय पसंद किस्म के इंसान हैं, ठीक है। आपको ना बहुत ज़्यादा शो ऑफ करना या बहुत ज़्यादा इतराना, ये जो कुछ चीज़ें होती है ना, ये सब करना आप लोगों को नहीं पसंद। You guys are very much kind of एक कहते हैं ना सिक्योर किस्म का इंसान, समझदार किस्म का इंसान, इस तरीके के पर्सन हैं आप। आपको ना बहुत ज़्यादा चू चपड़ करना नहीं पसंद है ना। एंड uh, आप इसे बहुत सारे लोगों के लिए एक, जब मैं कार्ड शफल कर रही थी तो मैंने आपको बताया भी था कि करो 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 की एनर्जी आ रही है। आप ऐसे बहुत सारे लोग कुछ चीज़ों को लेकर के आ, सोच विचार में लगे हुए हैं, ठीक है। एकदम न्यूट्रल होकर के सोच विचार में लगे हुए हैं, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, आ, ये जो मैं कर रही हूँ या जो मैं कर रहा हूँ ये सही है या नहीं है, I am on a right path या नहीं, क्या है क्या नहीं है, इस तरीके की उधेड़बुन की एनर्जी चल रही है। या तो तो स्टार्टिंग में टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड गिरा था, मुझे ऐसा लगता है वो कार्ड रखना चाहिए था हमें, क्योंकि उसकी एनर्जीज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है यहाँ पे, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा ना चीज़ों को लेकर के एक ग्रसित सा महसूस कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा अजीब सा लग रहा है, आपको ऐसा लग रहा है जैसे कि सिचुएशंस आपकी जो है वो अनफोल्ड नहीं हो रही हैं प्रॉपर तरीके से। एंड क्योंकि सिचुएशंस आपकी प्रॉपर तरीके से अनफोल्ड नहीं हो रही हैं तो आप इसे बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा है, ठीक है। देखिए एक चीज़ तो मैं आपको बताऊंगी, ये full moon आपके अंदर एक न्यू एनर्जी को जागृत करने वाला है। आप इसे बहुत सारे लोग जो हैं स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा एक्टिव फील करने वाले हैं। देखिए क्या होता है ना, sometimes spirituality doesn't come from the from your own energies, ठीक है। स्पिरिचुअलिटी हमको पिक करती है, ना कि हम स्पिरिचुअलिटी को पिक करते हैं। आध्यात्म को हम नहीं चुनते हैं, आध्यात्मिकता हमें चुनती है, ठीक है। तो ये होता है हमारे कर्मास के हिसाब से। तो इसके ऊपर खैर एक बहुत ही अलग बात है, वो मैं आपको कभी और बताऊंगी। बट यहाँ पे जो मैं देख रही हूँ इस full moon से, like this is a super full moon, right, और इस सुपर full moon से आपकी एनर्जीज के अंदर एक बहुत ही बड़ा बदलाव होगा कि आप बहुत ज़्यादा न्यूट्रल हो जाएंगे। सबसे पहले मैं बात कर रही हूँ एनर्जीज की, उसके बाद हम बात करेंगे आपके मॉनेटरी गेन्स एंड अप और डाउन्स की, ठीक है। तो what I feel here is कि इस full moon से, ठीक है, इस ग्यारह अगस्त से ना आप में एक बहुत ही बड़ा बदलाव आएगा। और वो बदलाव क्या आएगा, आप न्यूट्रल हो जाएंगे, ठीक है। आपको ना ना तो गुस्सा आने वाला है, ना आपको दर्द तकलीफ होने वाली है, मतलब आप ऐसे बहुत सारे लोग ऐसे हो जाएंगे एकदम शांत, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है यार, ना कोई जेलस हो रही है, ना किसी तरीके का कोई गुस्सा आ रहा है, ना बुरा महसूस हो रहा है, पता नहीं क्या ही चल रहा है। बहुत ज़्यादा रिलैक्सिंग एनर्जी में आ जाएंगे। नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, पीस की एनर्जी में आ जाएंगे, बहुत ज़्यादा पीस की एनर्जी। आप ऐसे बहुत सारे लोग अपनी खुद की एनर्जीज को महसूस करके हैप्पी फील करने वाले हैं। आप ऐसे बहुत सारे लोग जो है with the nine of pentacles का कार्ड नेचर के अंदर घूमने जाने वाले हैं। आप में से बहुत सारे लोग एनिमल्स के टाइम साथ टाइम स्पेंड करने वाले हैं। हो सकता है आपके घर में कोई डॉग हो, कैट हो, ठीक है, तो आप पशु पक्षी के साथ कुल मिलाकर के नेचर के साथ बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाली हैं इस full moon से ही, ठीक है। आप में से बहुत सारे लोगों को पता है कि पीठ पीछे बहुत सारे ऐसे लोग हैं आपके जीवन में जो कि चुगलियां करते हैं, नेगेटिव बोलते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं। लेकिन और ऐसा हो सकता है कि पहले आपको इस चीज़ का फ़र्क पड़ता था, ठीक है, आप में से बहुत सारे लोगों को पहले इस चीज़ का फ़र्क पड़ता था कि यार ये मेरे बारे में ऐसा क्यों बोल रहा है, ये मेरे बारे में ऐसा क्यों बोल रही है, इसको मैं सही क्यों नहीं लग रहा हूँ, उसको मैं सही क्यों नहीं लग रही हूँ। ऐसा हो सकता है आपके दिमाग में चलता हो पहले, ठीक है, लेकिन इस full moon के बाद से आपको किसी की सोच से कोई फ़र्क पड़ना ही बंद हो जाएगा। You guys will feel very very free, like आपको ऐसा लगेगा जैसे आपकी आपका बॉडी वेट कितना हल्का है, आप कितना ज़्यादा कितना ज़्यादा फ्री है, आपकी फ्री will है, आप कितने ज़्यादा कॉन्शियस हैं, आप कितने ज़्यादा पॉजिटिवली चीज़ों को आ, अटैच हो पा रहे हैं चीज़ों से, ठीक है, एंड बहुत ही पॉजिटिवली आप चीज़ों से डिटैच हो पा रहे हैं, किसी तरीके की कोई नेगेटिविटी सी ही नहीं है जैसे आपका बिहेवियर ऐसा होने वाला है। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये full moon आपके जीवन में क्या लेकर आने वाला है। देखिए, जब हम किसी चीज़ से किसी चीज़ के होने ना होने से फ़र्क पड़ना बंद हो जाता है ना, तो हमारा जो एक सेल्फ अवेकनिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आप लोगों के लिए बॉटम ऑफ the deck ही आया था अवेकनिंग जीनियस का।
आप आप ऐसे बहुत सारे लोग ऑलरेडी स्पिरिचुअल हैं, what I believe here is because आपके कार्ड्स ऐसा बोल रहे हैं। लेकिन कई बार क्या होता है ना कि थ्री डी में हम रह रहे हैं तो थ्री डी के हिसाब से भी हमें बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट भाई पैसा चाहिए हमें, है ना। उसके बाद नहीं, सबसे इम्पॉर्टेंट हमें एक अच्छी हेल्थ चाहिए, फिर उसके बाद हमें एक अच्छा पैसा चाहिए, तीसरा फिर हमें कुछ साथ चाहिए, है ना। तो वही चीज़ आप लोगों को जो है अभी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही है। आप ऐसे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको मनी इश्यूज़ आ रहे होंगे, ठीक है, और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको हेल्थ इश्यूज़ आ रहे होंगे। ये हेल्थ इश्यूज़ हो सकता है काफ़ी टाइम से चल रहे हैं या फिर अभी कुछ कुछ समय से ही होने लगे हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए, full moon की जो एनर्जीज होती है ना हमारी बॉडी के ऊपर पॉजिटिवली नेगेटिवली दोनों तरीके से पड़ती है। full moon का जो काम होता है ना वो होता है चीज़ों को आपकी लाइफ से क्लियर करना, ठीक है। full moon का काम होता है आपकी एनर्जीज़ को अर्ज पर लेकर आना ताकि आप उसको समझ सकें और उसको हटा सकें। यहाँ पे आप में से बहुत सारे लोगों के लिए रिलीजिंग की एनर्जी बहुत आ रही है, रिलीजिंग की गाइडेंस बहुत ज़्यादा आ रही है। आपको करना क्या है, जो एक करो की एनर्जीज आ रही थी ना वो मैं आपको बताती हूँ। आपको क्या करना है, आपको रिलीज़ करना है, ठीक है। आपको अपने पेन्स को रिलीज़ करना है। Although you guys will be for sure neutral after this super full moon, but फिर भी आप में से बहुत सारे लोगों को अपने आप को जस्टिस देने की ज़रूरत है। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि ना हमेशा क्या करते हैं कि अच्छा उसने ऐसा बोला, चल कोई नहीं यार, ऐसा कर देते हैं उसके साथ। किसी ने आपको सत्तर सुना दी, आपके मन में बहुत ज़्यादा गुस्सा है उस बंदे को लेकर के कि इसने बेवजह मुझे बोला क्यों, लेकिन अगर वो आकर के आपका हाथ पकड़ के या दूर से आपको ऐसे ऐसे भी बोल देना कि यार I am so sorry, आप तुरंत पिघल जाओगे। कोई आपके लिए इतना सा करता है ना, आप उसके लिए इतना कर देते हो बिना ये सोचे कि इक्वल गिव एंड टेक कहाँ है, समझ रहे हैं। ये आदत ना हीलर्स की होती है। एंड पाइल नंबर वन में बहुत सारे लोग हीलर्स हैं, Uh, क्योंकि ऑलरेडी अवेकनिंग जीनियस का कार्ड है यहाँ पे, तो आप लोग अभी एक प्रगतिशील हीलर हैं। चाहे आप लोगों को हील करते हैं, चाहे आप लोगों के नहीं करते हैं, बट आपका ऑरा कुछ इस तरीके का है कि आपके साथ बैठने वाला इंसान जो है अपने आप हील हो जाता है। आप ऐसे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि आ, किसी भी माहौल में जाकर के वहाँ चार चांद लगा देते हैं, ठीक है, लेकिन अपने बारे में नहीं सोचते हैं। आप लोगों को अपने आप को हंड्रेड परसेंट सर्व कर देते हैं विदाउट सीइंग कि मुझे कितना परसेंट मिलने वाला है। तो इस आदत को प्लीज़ बदलिएगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट गाइडेंस है यहाँ पे। एंड दूसरी चीज़, आपको रिलीज़ करना है अपने फियर को, रिलीज़ करना है अपनी नेगेटिविटी को। देखिए, किसी भी चीज़ को रिलीज़ करने के लिए full moon का जो दिन होता है वो बहुत परफेक्ट होता है, because आप न्यू मून पे एक स्ट्रॉन्ग इंटेंशन सेट कर चुके होते हो और full moon पे उस चीज़ को रिलीज़ कर चुके होते हो। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिचुअल है आप लोगों के लिए, वो मैं इंस्टाग्राम पे शेयर करूँगी, आज शाम तक कर दूँगी फॉर श्योर।
तो आप लोगों ने ये चीज़ ज़रूर देखनी है। एंड मैं वहाँ पे मेंशन कर दूंगी पर्टिकुलरली कि ये ग्यारह अगस्त वाली रेमेडी है, ठीक है, जो आप लोगों ने करनी है, शाम तक कर दूंगी, ठीक है। तो आपने इस इस उस रिचुअल को ज़रूर परफॉर्म करना है अपने फियर्स और अपने डाउट्स या किसी भी नेगेटिव चीज़ को रिलीज़ करने के लिए। Guys, you all are actually high priestess, growing high priestess हैं आप सभी लोग, चाहे आप लड़के हैं चाहे आप लड़की हैं। You guys are spiritually very awaken, you are you guys are spiritually very you know you are you are in kind of completion of something. आप कहीं ना कहीं जाकर के कंप्लीट होना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि आप लोगों का एनर्जी शिफ्ट बहुत ज़्यादा चेंज होने वाला है, दिन की रात होने वाली है आपकी लाइफ के अंदर, आपके खुद के थॉट्स बहुत ज़्यादा बदलने वाले हैं, स्पिरिचुअली आप बहुत ज़्यादा कनेक्टेड फील करने वाले डिवाइन को। तीसरा, आप बहुत सारा कर्मा रिलीज करने वाले हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि इन सब काम को करने के बाद आपको इस full moon पे क्या मिलने वाला है, तो बस दिल थाम के बैठ जाइए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यहाँ पे टाइम मशीन का ही कार्ड आ गया। You will feel change. आपको ऐसा लगेगा अरे चीज़ें किस तरीके से मस्त तरीके से बदल रही हैं और मुझे कितनी हैप्पीनेस फील हो रही है, चेंज हो रही हैं चीज़ें, ठीक है। आप जिन चीज़ों से भागते थे ना, अब आप उनका सामना कर पाओगे। दूसरा, रूट्स ऑफ अबंडेंस। चाहे आपकी लाइफ में मनी का प्रॉब्लम चल रहा है, चाहे आपकी लाइफ में मनी का प्रॉब्लम नहीं चल रहा है, जो भी सिचुएशंस है, आपको बहुत सारा अबंडेंस रिसीव होने वाला है। ये अबंडेंस सिर्फ और सिर्फ मनी रिलेटेड ही नहीं होगा, ये अबंडेंस रिलेटेड होगा आपके करियर, आपके अपॉर्चुनिटीज़, आपकी हेल्थ और आपका ओवरऑल ग्रोथ। तो मुझे यहाँ पे ना आपको कुछ बहुत ही इम्पॉर्टेंट कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती हुई या फिर कोई इम्पॉर्टेंट कोई कोई ऐसी चीज़ मिलती हुई मुझे नज़र आ रही है जिसकी वजह से आप अपने आप को हंड्रेड परसेंट अबंडेंट फील करने वाले हैं। आपका जो टोटल पर्सपेक्टिव है ना वो चेंज हो जाएगा, दुनिया को देखने का जो नज़रिया है ना वो इस full moon के बाद से टोटली चेंज हो जाएगा। आप अपने आप को बहुत ज़्यादा सिक्योर, पॉजिटिव फील कर पाएंगे और आप में से बहुत सारे लोग जो हैं आ, किसी से मिलने वाले हैं। लाइक like, ये जो मिलने की एनर्जी मुझे आ रही है ना, ये जो मिलने की एनर्जी जो आ रही है ये मुझे आपके किसी पार्टनर की आ रही है, आपके किसी रिलेटिव की आ रही है, किसी ऐसे इंसान की भी आ रही है जो कि आपसे दूर होते हुए भी आपके बहुत ज़्यादा करीब हैं। देखिए सन का कार्ड है यहाँ पे, I must say आपके घर में किसी तरीके का कोई सामान आने वाला है, <laughs> ठीक है। आपके घर में किसी तरीके का कोई इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट आता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। हो सकता है किसी तरीके का कोई फर्नीचर भी हो, बट ज़्यादा मुझे इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स की एनर्जीज आ रही हैं। मोर ओवर मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ जैसे कोई नया इवेंट या कोई नया uh, कुछ भी होने वाला है आपके घर में, कुछ नया होने वाला है जिसकी वजह से आपकी ऊर्जाएं बहुत ज़्यादा हाई पे रहेंगी।
और एक चीज़ और जो मैं यहाँ पे बहुत फील कर रही हूँ, अगर मैं यहाँ पे आपकी लव लाइफ के बारे में देखूँ तो आप अपने आप में इतना कंप्लीट फील करेंगे, इतना ज़्यादा कंप्लीट फील करेंगे कि आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपको किसी की ज़रूरत है या आपको कुछ चाहिए या आपको कुछ करना है। And then two of cups का कार्ड, that means कि जब आप अपने अंदर इतना कंप्लीट फील करेंगे तो आप जिस पर्सन के साथ कम्युनिकेशन चाहते हैं, या तो वो या फिर someone new from your future will definitely be come in your life, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा फास्ट होगा, चैरियट का कार्ड है, बहुत ज़्यादा फास्ट होगा। In fact you guys will amaze, like बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से आप अमेज हो जाएंगे और आपको ऐसा लगेगा कि आपकी लाइफ किस तरीके से टर्न कर रही है। प्लीज़ बर्डन की एनर्जी से बाहर आ जाइए, although it's a very important for you, but अगर आप बर्डन की एनर्जी से बाहर नहीं आते हैं तो bottom of the deck ace of wands, बहुत सारी न्यू बिगनिंग्स को आप जो है मिस कर देंगे, ओके। तो थोड़ा सा ना आपको अपनी एनर्जीज को ना बदलने की ज़रूरत है। जैसे ही आप अपनी एनर्जीज को बदलेंगे, आप देखेंगे कि आपके जीवन से सब कुछ बदल रहा है। और ये new moon sorry full moon जो है आपकी फुल ऑन हेल्प करने वाला है, क्योंकि ये जो full moon है ना, ये है सुपर full moon एंड ये कर्मा रिलीजिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं फिर बोलूँगी कि इंस्टाग्राम पे आप लोग चेक इन ज़रूर कर लीजिएगा, आज शाम तक मैं अपलोड कर दूँगी वीडियोस कि क्या रिचुअल्स करने हैं। पैशन है यहाँ पे, ये full moon आपकी लव लाइफ में पैशन लेकर आ रहा है। If you are single और if you are committed और you are in a complicated situation, you deserve love, ठीक है। आप सिर्फ और सिर्फ प्यार डिजर्व करते हैं एंड प्यार डिजर्व करते हैं। आपको एक पैशनेट प्यार ज़रूर मिलेगा, चाहे वो पास्ट पर्सन से मिले, प्रेजेंट वाले से मिले या किसी न्यू पर्सन से मिले। बट आप ऐसे बहुत सारे लोग मुझे ना सेटल होते हुए नजर आ रहे हैं, because आपने पास्ट में एक अनरिक्वाइटेड नेगेटिव लव देखा है जिसके अंदर आपको कुछ मिला नहीं, ठीक है। आपको बोला जा रहा है कि प्लीज़ थोड़े से ऑप्टिमिस्टिक रहिए अपनी लव लाइफ को लेकर के, because अगर अगर आप लोग ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे ना तो आप अपनी लाइफ में बहुत कुछ संपन्नता के साथ हासिल कर पाएंगे, ठीक है। तो let's check, अब बात चल रही है यहाँ पे फुल मून्स की और मूनोलॉजी ऑरेकल ना हो ऐसा कैसे। <laughs> चलिए इधर देख लेते हैं। आप लोगों के लिए है वर्क थ्रू your fears. मैंने देखो, मैंने आपको बोला ही था, अपने डर पे, इन सब चीज़ों पे काबू पाइए, रिलीज करिए इन सब चीज़ों को, डाउट्स, फियर्स, इनसिक्योरिटीज, नेगेटिविटी। आपका जो भी पर्सनल इशू चल रहा है ना लाइफ में, वो जल्दी ही रिजॉल्व होने वाला है, ठीक है। Expect powerful changes. इस full moon से आप जो है बहुत ही खास एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक बहुत ही बड़ा बदलाव अपनी लाइफ में। And the last card for you guys is Take time to breathe out, और यहाँ पे भी डीप ब्रीदिंग थी। Bottom of the deck, surrender to the divine. तो डिवाइन को सरेंडर कीजिए, मज़े कीजिए, थोड़े से खाइए पिए, ऐश कीजिए थोड़ी। ऐसे कैसे, क्या लहजा था नहीं, मैं कभी कभी अपनी बातों पे ही हंस जाती हूँ। एनीवेज <laughs> तो आपको बोला जा रहा है थोड़ा सा डीप ब्रीदिंग करो, थोड़ा मस्त इंजॉय करो अपनी लाइफ को, अच्छे अच्छी अच्छी चीज़ें खाओ, मोमोज़ खाओ, मेरे तो मोमोज़ फेवरेट है, है ना, मोमोज़ खाओ, चाउमीन खाओ, पिज़्ज़ा तो चलो आपकी इच्छा, आपको पसंद है तो, है ना, बर्गर खाओ, कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें खाओ, कुछ अच्छे अच्छे म्यूज़िक पे डांस करो, because it is very important, है ना। अपने आप को खुश रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस तरीके का आपका full moon होने वाला है। इस full moon से नेक्स्ट जो full moon आएगा वो टाइम पीरियड, ये पंद्रह दिन बहुत ही खूबसूरत और इस तरीके के बीतने वाले हैं। तो अपने ऊपर फोकस करो पाइल नंबर वन पीपल, तभी आप ब्रह्म से मिल पाएंगे, ठीक है। So this is all about today's reading for the pile number one people. अगर आप लोगों को पसंद आई है तो please like this video, subscribe to this channel, and for any kind of personal paid readings आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। Again I am telling you, please fraudulent से ज़रूर बच के रहिएगा। मैं कभी भी अपना कोई भी नंबर comment section में नहीं डालती हूँ। हेल्पलाइन ट्रिपल वन टैरेट वहाँ पे डाल देते हैं लोग, मेरा नाम डाल देते हैं, अरे डी पी चुरा लेते हैं, वो भी दो घंटे में। अभी बदली और अभी मैं देख रही हूँ किसी वीडियो में comment section में वही डी पी लगा रखी है। सो एनीवेज, आपको ऐसा कभी भी कोई कमेंट आए या कहीं भी ऐसा कमेंट देखने को मिले तो प्लीज़ report that तुरंत, like on urgent basis, because मैं तो थक चुकी हूँ एनीवेज समझा समझा के, बट स्टिल शायद आप लोग ऐसा करें तो हम इस चीज़ से निजात पा सकें। तो अपना अपना ध्यान रखिएगा, खुद से ढेर सारा प्यार कीजिएगा, and don't forget to follow me on Instagram. Bye. Hi my beautiful pile number two people, जिन्होंने माँ सीता का कार्ड पिक किया था, या फिर आप लोगों ने अपने आपके जो बर्थ डेट्स हैं वो हैं एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, <laughs> नौ दस ग्यारह बारह बीस उन्नीस अट्ठारह सत्रह पच्चीस छब्बीस सत्ताईस और उनतीस। पचास तक तो अच्छे से हिंदी की गिनती आती है मुझे, ऐसी बात नहीं है। ओके, तो <laughs> आप लोगों के रीडिंग चलिए स्टार्ट करते हैं जिन्होंने माँ सीता को पिक किया है। This is all about yours reading guys. तो देखते हैं ये full moon कौन से कमाल धमाल दिखाने वाला है आपकी लाइफ के अंदर। जैसे पाइल नंबर वन का तो कितना मस्त आया था, लाइक बहुत ही झकास वाली एनर्जी, कि वो इतना ज़्यादा अपने आप में खो जाएंगे कि वो टोटली न्यूट्रल हो जाएंगे और फिर उनकी लाइफ में कितनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें मैनिफेस्ट हो जाएंगी। चलिए पाइल नंबर टू पीपल आप लोगों के लिए भी देख लेते हैं। अरे बाप रे, I am so sorry, मैं कुछ ज़्यादा एक्साइटेड हो गई।
पता नहीं क्या बात है, अराउंड full moon ना I feel myself very excited, और जिस दिन full moon होता है ना उस दिन मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल फील करती हूँ, एंड then फिर दो तीन दिन तक इमोशनल ही रहती हूँ मैं बहुत ज़्यादा। तो full moon के effects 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 please divine angels, pile number two के लिए बताइए। Four of cups, Cancer, Scorpio, Pisces. मैं ज़ोडिएक्स नहीं बताने वाली थी, मैं क्यों बता रही हूँ? क्योंकि आप लोग ना कंफ्यूज होते हैं बहुत ज़्यादा ज़ोडिएक्स को लेके। Again moon, pile number one में भी मून का कार्ड था। एस ऑफ पेंटिकल्स, आप समझ आ रहा है, आप समझ आ रहा है, आ, आ रहा है। ओ my God, क्या हो रहा है मेरी लैंग्वेज को। पेज ऑफ सोर्ड्स, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि पाइल नंबर टू जो जो देख रहे हैं ना वो नॉटिएस्ट पीपल हैं, लाइक शरारती काइंड ऑफ लोग नहीं होते हैं। क्योंकि मैं एक चीज़ आपको बताऊं, जब भी मैं रीडिंग करती हूँ ना तो मैं आप सभी लोगों से कनेक्टेड फील कर पाती हूँ। लाइव रीडिंग नहीं कर रही हूँ मैं, this is ये शूट कर रही हूँ मैं, रिकॉर्ड कर रही हूँ एंड then upload करूँगी आप लोगों के लिए। लेकिन मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को तुरंत मिल सके। जैसे अभी मैं कर रही हूँ ना, अभी आ, क्या हो रहा है, मॉर्निंग के I guess seven thirty around, तो ये आपको ना अभी मॉर्निंग में ही दस बजे से दस बजे के आसपास रीडिंग मिल जाएगी। तो मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपको एकदम एकदम फ्रेश एनर्जीज पिक करके दे सकूँ। तो मुझे खुद को एनर्जीज ऐसी फील हो रही है कि पाइल नंबर वन जिन्होंने पिक किया है ना, आप लोग बहुत ज़्यादा शरारती किस्म के लोग हैं, बहुत शरारती किस्म के बच्चे हैं। चाहे आपकी एज जो भी है, आपके अंदर जो बच्चा है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग छुपा हुआ है। Bottom of the deck nine of cups का कार्ड है, विश फुलफिलमेंट। ओके, तो मेरे प्यारे शरारती चांद के टुकड़ों, this is your reading, pile number two. ये full moon आपके जीवन में ना बुरे गंदे इविल लोगों के ऊपर जीत लेकर आने वाला है। कई लोग होते हैं ना जो हमारी चीज़ों से जलते हैं, मतलब बहुत गंदे गंदे लोग भी देखे हैं मैंने लाइफ में। मैं आपको बताती हूँ, अभी देख लेते हैं। Waking the lion, oracle's gift, uh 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 great and full. और याद है बॉटम ऑफ the deck क्या आया था? Nine of cups. एक कार्ड और, एक कार्ड और, डिवाइन यही चाहिए। आ आ आ आ मेरा मन कर रहा है कि मैं कोई गाना गा दूं। बॉटम ऑफ the deck है एक्सपोज्ड एंड रिवील का कार्ड, my goodness. आ आ आ टना वाली एनर्जी है ये तो, भाई कमाल ही हो गया। This is a wish fulfilment, this is a wish fulfilment, this is surprise, this is gift and waking the lion, this is energy fulfilment. और मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग क्यों एनर्जी आ रही है पाइल नंबर टू पीपल की अभी जो लायन पोर्टल गया है ना, जो लायन पोर्टल का जो समापन हुआ है, पोर्टल पोर्टल अरे बाप रे, उसकी वजह से कुछ बहुत ही स्ट्रॉन्ग आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो रहा है, जो इस full moon पे आपको असर महसूस होने वाला है। भाई भगवान सब खुश रहें बस। पाइल नंबर टू पीपल, यहाँ से भी देख लेते हैं। ज़रूर कोई मुझे कमेंट करने वाला है कि आप कितना बोलती हो। <laughs> ज़रूर ज़रूर, I know आज मैं बहुत ज़्यादा ही बोल रही हूँ, पता नहीं क्यों। मतलब जब से आप लोगों को देख रहे होंगे एक पटर पटर जबान चले ही जा रही है, चले ही जा रही है, चले ही जा रही है। कभी कभी कुछ कुछ हो जाता है मुझे। एनीवेज ओके, हम लोग और कार्ड्स भी चेक इन करेंगे और ऑरेकल्स भी देखेंगे हम लोग, लेकिन सबसे पहले हम इधर से थोड़ी सी गाइडेंस लेते हैं आप लोगों के लिए, एंड then हम लोग गाइडेंस भी पिक करेंगे, ठीक है। So basically what I feel here is, काफ़ी टाइम से आप किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हैं, किन्हीं दो लोगों को लेकर कंफ्यूज हैं या तो या फिर किन्हीं दो चीज़ों को लेकर के कंफ्यूज हैं, एंड फाइनली उस कंफ्यूजन का निदान होने वाला है, फाइनली उस कंफ्यूजन का कंक्लूजन निकलने वाला है। कंफ्यूजन का कंक्लूजन, वाह शाबाशी तो लिख दो comment section में। देखो कितनी मस्त बात बताई मैंने, आ, मतलब कंफ्यूजन का कंक्लूजन मिलने वाला है। एंड ये जो कंफ्यूजन आपकी लाइफ में चल रहा था ना, ये काफ़ी टाइम से चल रहा था, and because because of this confusion आपकी लाइफ के अंदर किसी तरीके की स्ट्रॉन्ग अच्छी चीज़ें मैनिफेस्ट भी हुई हैं, एंड आपने अपना बहुत सारा कर्मा भी रिलीज़ किया है, ठीक है। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि किसी तरीके के प्रपोजल का या किसी तरीके की श्योरिटी का या किसी तरीके की क्लैरिफिकेशन का इंतज़ार कर रहे हैं बहुत टाइम से। आप लोग पता है किस तरीके के इंसान हैं? शांति प्रिय लोग होते हैं ना, शांति प्रिय। कैसे शांति प्रिय? कैसे? किसी से लेना एक ना देना दो, अपनी एनर्जी में खुश रहने वाले, बहुत ही ज़्यादा अपने आप को होपफुल और फुलेस्ट फील करने वाले, ठीक है। तो आप लोग कुछ उसी तरीके के हैं। आ, ऐसा भी हो सकता है कि आप लोग है ना अपनी तारीफ़ करते हो, <laughs> ठीक है। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हो सकते हैं जो कि अपनी तारीफ़ करते हो और अपने आप को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील करवाने के लिए बहुत कुछ करते हो। आप ऐसे बहुत सारे लोग अच्छे गुड मैनिफेस्टर्स हैं एंड आप काफ़ी टाइम से कुछ चीज़ों को मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ में, and finally they are manifesting, they are manifesting, ठीक है।
आपकी एनर्जीज किस तरीके की रहेंगी, अब मैं सबसे पहले इस चीज़ के ऊपर आती हूँ। आपको अराउंड full moon, लाइक हो सकता है दो तीन दिन से या वन वीक पहले से, या full moon जब आपका लगेगा, full moon लगेगा दस दस अगस्त को रात दो बजे से, ठीक है, जो कि चलने वाला है ग्यारह तारीख को रात तीन बजे तक, ठीक है, रात तीन बजे तक, यानी वो बारह तारीख की एक तरीके से मॉर्निंग हो जाएगी, तब तक चलने वाला है। तो इस समय के आसपास आपको कैसा फील होने वाला है, आप बहुत ज़्यादा ना रिजिड और कंफ्यूज्ड फील करेंगे एंड आपको ऐसा लगेगा जैसे आपका मन नहीं लग रहा है कहीं भी, है ना। आपको बहुत ज़्यादा अजीब महसूस होगा, आपको ऐसा लगेगा जैसे कहीं मन नहीं लग रहा है, पता नहीं क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। आप बहुत ज़्यादा पेशेंस में बैठे रहेंगे, शांति वाले पेशेंस में बैठे रहेंगे। हो सकता है यहाँ पे माँ सीता का कार्ड इसीलिए गिरा था क्योंकि मैंने शफल करके ही निकाले थे दो कार्ड्स, ठीक है। तो you guys will feel patience plus confusion regarding some things. And जब ये चीज़ आपकी क्लियर हो जाएगी ना, लाइक टोटली क्लियर हो जाएगी, तब आपको पता है कैसा महसूस होगा कि नहीं यार सब कुछ सेटल है, सब कुछ ठीक है, it's okay, जैसा जो चल रहा है चलने दो, ऐसी एनर्जीज हो जाएंगी। आप में से बहुत सारे लोगों को हो सकता है पढ़ने लिखने का बहुत शौक है, आपको रीडिंग का बहुत ज़्यादा शौक है, ठीक है। अगर आपको लिखने का नहीं है तो आपको रीडिंग का बहुत ज़्यादा शौक हो सकता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग जो हैं उन्हें नई नई नॉलेज को गैदर करना बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। तो आपकी एनर्जी स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएटिंग रहेगी एंड then आपकी जो एनर्जीज है बहुत ज़्यादा काम हो जाएंगी, शांत, पोलाइट, पॉजिटिव, ठीक है, कि अरे जा जा तू शांत रहो रहो एकदम। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ कि ये full moon आपकी लाइफ के अंदर क्या बदलाव लेकर आ रहा है। देखिए, सबसे सबसे इम्पॉर्टेंट, आप अपने आप को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करने वाले हैं और ये कॉन्फिडेंस आप में ना इस लाइन पोर्टल से बिल्टअप हो चुका होगा। आप अपने आप को ना like on the seventh sky feel कर रहे होंगे, सातवें आसमान पर फील कर रहे होंगे। आपको ना किसी भी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आपको पता है आप सही हैं तो आप झुकेंगे नहीं, झुकेगा नहीं, वही पुष्पा वाला डायलॉग, ठीक है। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे बहुत फील हो रही है। और आप बहुत ही ज़्यादा ना अपने आप में इतना स्ट्रांग फील करेंगे, इतना स्ट्रांग फील करेंगे, आप झूमेंगे, लाइक लिटरली मैं बोल रही हूँ, आप लोग झूमेंगे, because आपके पास में ना कुछ बहुत ही स्ट्रांग गिफ्ट्स आने वाले हैं। ये गिफ्ट आपके करियर से भी रिलेटेड हो सकते हैं, ये गिफ्ट आपके लव से भी रिलेटेड हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दोनों के ही कार्ड है, यहाँ पे भी दोनों के ही कार्ड है। काफ़ी लंबे अरसे से चलती आ रही किसी नेगेटिविटी का खात्मा होने वाला है, ठीक है। और ये जो खात्मा है ना, ये छोटा मोटा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जस्टिस का कार्ड है, आपको न्याय दिलाएगा ये खात्मा और कुछ बहुत बड़ा मैनिफेस्ट करेगा आपकी लाइफ के अंदर।
ये फुल सुपर मून जो है, ये सुपर full moon जो है आपकी लाइफ के अंदर जस्टिस, हार्मनी, फ्रीडम और विश लेकर आ रहा है, ठीक है। आप लोगों को एक रिचुअल करना है फॉर श्योर, वो मैं डाल दूंगी। मैं ना इंस्टाग्राम पे पक्के से डालूंगी कि पाइल नंबर वन को कौन सा वाला रिचुअल करना है, पाइल नंबर टू को कौन सा वाला रिचुअल करना है। मैं ये जो दोनों रिचुअल के वीडियोस है ना वो आज डाल दूंगी, मतलब आज शाम तक डाल दूंगी ताकि आप कल आराम से कर सकें। आपसे मैंने यही सोचा है कि किसी भी इवेंट के लिए कोई भी रिचुअल वगैरह है वो सारा मैं इंस्टाग्राम पे पोस्ट करूँगी आप लोगों के लिए, एंड जो आपकी <clears throat> reading है वो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे, ठीक है, ताकि आपको ना एक क्लैरिटी मिल सके। तो ये चीज़ मैं डेफिनेटली करूँगी आप लोगों के लिए, don't worry. तो आपकी किसी तरीके की बड़ी विश फुलफिल होने वाली है। यहाँ पे मुझे बहुत सारी मदर्स भी नज़र आ रही हैं जो कि बच्चे की जो है होप लेके बैठी हुई हैं एंड फाइनली उनकी वो होप फुलफिल हो रही है। आप इसे बहुत सारे लोगों को ना किसी पर्सन की तरफ से किसी तरीके का ऑफर देखने को मिलने वाला है, ग्रेट एंड फुल के कार्ड के हिसाब से किसी तरीके का कोई ऑफर, और ये बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड फील करवाएगा आपको। आपको ऐसा लगेगा है ऐसा हो गया, अच्छा, और आप इतने न्यूट्रल होंगे, इतने न्यूट्रल होंगे कि आपको समझ ही नहीं आएगा कि चल क्या रहा है, ठीक है। ये सुपर full moon आपको जस्टिस देने वाला है, आपको ग्लोरी देने वाला है, आपको गुडनेस देने वाला है आपकी लाइफ में। लवर्स का कार्ड है यहाँ पे। आप अगर टोटली सिंगल हैं तो इस full moon के बाद आपकी लाइफ में कोई बहुत ही खूबसूरत इंसान आने वाला है जो कि आपको सिंगल नहीं रहने देगा। अगर आप किसी पर्सन का इंतज़ार कर रहे हैं तो उनकी तरफ से किसी तरीके का आप कुछ सुन सकते हैं, पॉजिटिव कुछ सुनने को आपको मिल सकता है। If you guys are in a committed relationship तो आपका जो रिलेशन है वो आगे बढ़ता हुआ नज़र आता है मुझे। यानी कि पाइल नंबर टू पीपल, आप लोगों के लिए जो एनर्जीज है full moon की वो है कि एक स्टेप ऊपर, समझ रहे हैं, एक स्टेप ऊपर। अरे बाप रे, तो मैं ये कार्ड्स नहीं ले रही हूँ। देखते हैं रोमांस एंजल से आप लोगों के लिए क्या है advices. Let go of control issues. आपको बोला जा रहा है कि किसी भी तरीके के अगर इश्यूज हैं आपकी लव लाइफ में तो उनको let go कीजिए, ठीक है, उनको पकड़ के मत बैठिए। कई बार क्या होता है ना, चीज़ों को अगर हम पकड़ के बैठ जाते हैं तो वो चीज़ें ख़राब ही होती हैं, ठीक है। तो आप उनको रिलीज़ कीजिए, उनको फ्री छोड़ दीजिए। ओ ओ अभी ठीक है, हाँ, तो उसको आप छोड़ दीजिए क्योंकि आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो अट्रैक्शन है, जो पॉजिटिविटी है, वो अंदर से है, उस चीज़ को कोई ख़त्म नहीं कर सकता। soulmate काइंड ऑफ रिलेशनशिप है ये आपका, ठीक है, soulmate हैं आप लोग। बहुत कम केसेस में twinflame हो सकते हैं, ज़्यादातर लोग मुझे यहाँ पे soulmate की वाइब्रेशंस दे रहे हैं।
And आप प्लीज़ अपने फाइनेंसेस एंड करियर पर फोकस कीजिए विद एक्सप्रेसिंग your love. तो someone in your life will definitely express their love to you, या फिर <clears throat> ऐसा हो सकता है कि कोई जो है आप उनको जो है अपना प्यार एक्सप्रेस करने वाले हैं। पाइल नंबर टू पीपल, बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही परफेक्ट रीडिंग आई आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए एडवाइजेज हैं यहाँ पे। ये समय है एक्शन लेने का। एक्शन मैंने आपको बताया या मैं रिचुअल्स बताऊंगी वो करने हैं आपने, ठीक है। तो ये समय है एक्शन लेने का। जब भी किसी से भी बात करें तो एकदम क्लियर कम्युनिकेट करें, नेगेटिविटी के साथ कम्युनिकेशन नहीं करना है, ओके, बिल्कुल भी नहीं करना है। एंड ये समय है नेगेटिविटी को रिलीज़ करने का, तो इस नेगेटिविटी को ज़रूर से रिलीज़ कीजिएगा, जो नेगेटिव थॉट्स हैं उनको। आपका जितना भी हार्डवर्क है वो डेफिनेटली आपको पे ऑफ करने वाला है और आपके जीवन में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लाइमेक्स आने वाला है। तो तैयार हो जाइए इस खूबसूरत से सुपर full moon को एंजॉय करने के लिए, my beautiful pile number two people. और अपना अपना ध्यान रखिए। और ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि खुद से ढेर सारा प्यार करते हुए अगर आप कुछ मैनिफेस्ट करेंगे तो बहुत जल्दी मैनिफेस्ट होगा, ठीक है। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। And for any kind of personal paid readings आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। तो अच्छा, एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, प्लीज़ किसी भी तरीके के स्कैमर को या किसी भी फ्रॉडुलेंट को अगर आप comment section में देखें तो प्लीज़ report कर दें उसे जल्द से जल्द, urgently. This is my request to my beautiful people. And uh, for any kind of personal paid readings you can mail me or you can message me on my Instagram. And Instagram से याद आया that don't forget to follow me there for the rituals, for the morning guidance, for the remedies. Bye.